Kahani Kursi Ki में अब बात होगी आम आदमी पार्टी की और उनके कंवीनर अरविंद केजरीवाल की। विधानसभा चुनाव 2025 को लेकर उन्होंने बड़ा बयान दिया है। उन्होंने दिल्ली विधानसभा चुनाव में अलायंस को लेकर कहा है कि आप किसी से कोई गठबंधन नहीं करेगी। दिल्ली में सभी सीटों पर आम आदमी पार्टी अकेले चुनाव लड़ेगी। दिल्ली में फरवरी 2025 में विधानसभा की 70 सीटों पर चुनाव होने वाला है। अब तक का ट्रैक रिकॉर्ड आम आदमी पार्टी का दिल्ली में जबरदस्त है। कांग्रेस के साथ अलायंस होने की कोई संभावना कभी नजर आती थी जब लोकसभा चुनाव की तैयारी चल रही थी, लेकिन उन्होंने ये साफ कर दिया है कोई अलायंस नहीं होगा, कोई गठबंधन नहीं होगा, 70 के 70 हम लड़ेंगे। आप पहले सुने क्या कहा उन्होंने।
दिल्ली में कोई गठबंधन नहीं होगा। दिल्ली में कोई गठबंधन नहीं होगा। दिल्ली में कोई गठबंधन नहीं होगा।
मैं भी तीन बार दोहरा दूं विजय जी, दिल्ली में कोई गठबंधन नहीं होगा। <laughs> ये तो होना ही था।
वो तो करीब करीब तय था। विधान लोकसभा चुनाव के वक्त भी यही हो रहा था कि गठबंधन नहीं होगा, विधानसभा चुनावों के लिए नहीं होगा। लेकिन अब अरविंद केजरीवाल जी की एक बात पे भरोसा किया जा सकता है, इतने दस साल में मैं समझाऊं, अभी हम लोग चर्चा भी कर रहे थे, हाँ, कि वो जो कह रहे हैं जरूरी नहीं कि उस पर भरोसा किया जाए।
कर रहे हैं आप।
इस बात पे मुझे ज़्यादा भरोसा होता है। हो सकता है गठबंधन नहीं हो, फिर चुनाव पूर्व गठबंधन नहीं हो, चुनाव बाद गठबंधन हो, वो तो आप 2014 को याद कीजिए कि जिस कांग्रेस सरकार के
नहीं, लेकिन सर लोकसभा में भी गठबंधन करके क्या हासिल हुआ था
नहीं, हमेशा गठबंधन करके हासिल करना ही नहीं होता। हासिल का मतलब केवल रिजल्ट नहीं होता, बहुत सारी चीजें होती हैं।
सर?
यदि मान लो उस कर्म नहीं, आज वो गठबंधन फिर से चले तो एक मजबूत, क्योंकि इस समय जो माहौल है वो आम आदमी पार्टी 62, 67 या 60 सीट्स लाने लायक नहीं है, लगातार वो कमजोर हो रही है, तो उसकी जरूरत हो सकती है।
कि कर्म करते जाओ, फल की इच्छा ना करो। हम्म
और ये मैं बताऊं कि यदि मान लीजिए आम आदमी पार्टी को बहुमत नहीं मिलता है, मैं कोई वो भविष्यवाणी नहीं कर रहा, तो वो कांग्रेस के साथ गठबंधन नहीं करेंगी, इस संभावना को आप खारिज मत कीजिए।
जी,
नहीं, मुझे लग, मैं इसमें जुड़ना चाहता हूँ। गठबंधन तो होगा, जैसे गठबंधन वैसे ही होगा जैसे उत्तर प्रदेश में अभी नौ सीटों पर समाजवादी पार्टी और कांग्रेस का था। समाजवादी पार्टी ने कहा हम आपको एक भी सीट नहीं देंगे, तो कांग्रेस ने कहा कि नहीं, हमारा गठबंधन रहेगा, हम चुनाव में नहीं लड़ेंगे, हम आपको समर्थन देंगे।
समर्थन नहीं,
हम्म
वैसे ही दिल्ली में आम आदमी पार्टी कांग्रेस को सीट नहीं देगी, लेकिन कांग्रेस कहेगी कि हम आपके साथ समय हम सीटों पर चुनाव ही लड़ेंगे।
बीजेपी को रोकने के लिए,
देखिए यह
क्या बोल रहे, कांग्रेस पार्टी चुनाव ना लड़े?
देखिए दिल्ली में यही स्थिति होने वाली है कांग्रेस की। जिस हिसाब से कांग्रेस की स्थिति है, आखिरी समय में गठबंधन होगा, पांच से सात सीटें कांग्रेस को दे दी जाएगी जहां कांग्रेस को लगता है, क्योंकि मुस्लिम वोट बैंक arvind kejriwal नहीं चाहेंगे कि मुसलमानों को वोट दिल्ली के अंदर बटे, और arvind kejriwal कितनी भी कोशिश कर ले, कांग्रेस का एक वोट बैंक दिल्ली के अंदर है जो कांग्रेस को वोट करता है। अगर आप लोकसभा चुनाव का वोट प्रतिशत देखेंगे, आप विधानसभा चुनाव का अगर मत प्रतिशत देखेंगे, तो दिल्ली में आप कांग्रेस को पूरी तरीके से खारिज नहीं कर सकते। आप ये नहीं कह सकते कि बिना कांग्रेस के arvind kejriwal बहुत आराम से अब तीसरी बार सरकार बना लेंगे, ये संभव नहीं होगा।
इसीलिए
आप पंजाब में देखिए, पंजाब में भी आम आदमी पार्टी का जो उपचुनाव हुआ था, पंजाब में आम आदमी पार्टी कांग्रेस का गठबंधन नहीं हुआ, कांग्रेस को जीत मिली, आम आदमी पार्टी भी वहां जीती है, लेकिन कांग्रेस को भी जीत मिली है। तो आम आदमी पार्टी दिल्ली में कांग्रेस को पूरी तरीके से खारिज नहीं कर सकती। मुझे लग रहा है ये पहले जरूर कह रहे हैं अरविंद केजरीवाल, लेकिन जब वो देखेंगे कि भारतीय जनता पार्टी का तो अभी आठ दिसंबर से हर कॉन्स्टिट्यूंसी में परिवर्तन यात्रा शुरू हो रही है, भारतीय जनता पार्टी जिस तरीके से वहां संगठन पर काम कर रही है, तो मुझे लग रहा है कि अब वो मोमेंटम अरविंद केजरीवाल के पक्ष में नहीं है जो पहले दो चुनाव के अंदर रहा था।
जी।
ये बात अरविंद केजरीवाल जानते हैं।
मतलब अभी वो जो ये कह रहे हैं कि मैं गठबंधन नहीं करूंगा, हमारे दो मेहमानों की राय ये है हर्षवर्धन जी कि गठबंधन नहीं करेंगे, ये इस पर विश्वास नहीं किया जा सकता। और कांग्रेस भी ये जानती है अकेले दम पर वो सरकार नहीं बना सकती, और इस बार अरविंद केजरीवाल भी थोड़े से भटक गए हैं।
नहीं, एक तो ये कि विश्वास वगैरह की बात नहीं करनी चाहिए, राजनीति की बात कर रहे हो तो विश्वास की बात नहीं करनी चाहिए, क्योंकि राजनीति की बात करना और विश्वास की बात करना दोनों में बड़ा मतलब ठीक नहीं है, वो वो अच्छा नहीं लगता, दोनों एक साथ जाता है तो थोड़ा ठीक नहीं दिखता।
कंट्राडिक्टरी है।
मेरा ये मानना है कि जब जीतना भी हारना भी, चाहे आप गठजोड़ करें चाहे न करें, तय है ही। जब उनको जीतना था तो उन्होंने नहीं किया, दो दो बार दिल्ली में बढ़िया देखे, लेकिन गठजोड़ करके भी क्या सात में से एक भी सीट जीत पाए क्या? भारतीय जनता पार्टी से नहीं जीत पाए। पंजाब में उन्होंने नहीं किया गठजोड़, लेकिन जीत गए। विधानसभा उपचुनाव में भी तीन एक से जीत गए। तो मुझे लगता है कि अरविंद केजरीवाल को यह बड़ी क्लैरिटी है कि एक बार हमने कांग्रेस को अगर हाथ पकड़ने का अवसर यहां दे दिया तो फिर मुश्किल हो जाएगी। यह ठीक बात है कि मेरा भी अपना मानना है कि दिल्ली में अरविंद केजरीवाल बहुत कमजोर विकेट पर हैं। एमसीडी अब भारतीय जनता पार्टी के पास नहीं, उनके पास है। दिल्ली की हवा, दिल्ली का पानी, दिल्ली की यमुना, सब कुछ बहुत खराब है। दिल्ली की सड़कें खराब हुई पूरी तरह से, और कितनी खराब थी ये खुद अरविंद जी, आतिशी जी और मनीष सिसोदिया जी, सौरभ जी सबने मिलकर दिखाया कि देखो हमारी दिल्ली की सड़कें कितनी खराब हैं, कितनी खराब, ये उन्होंने ही दिखाया। वो काम भाजपा को करना था लेकिन उन्होंने सब दिखा दिया। अब भाजपा उस मोमेंटम को कितना लाभ के तौर पर उपयोग कर पाएगी, ये सवाल है। कांग्रेस और केजरीवाल फिलहाल मुझे लगता नहीं है, दोनों की अपनी जो स्थितियां हैं उसमें एक दूसरे के साथ आकर विधानसभा चुनाव लड़ने जा रहे हैं।
अच्छा, अरविंद केजरीवाल के साथ न जाने क्यों चुनाव से पहले कुछ तरीके की घटनाएं ऐसा लगता है पुनरावृत्ति हो रही हैं। पिछली बार भी आप याद करें, इलेक्शन का ही समय था, प्रचार करने के लिए निकलते थे और उनके ऊपर एक तरीके का हमला हो गया था। इस बार फिर इलेक्शन नजदीक है, फिर वो प्रचार के लिए निकल रहे हैं, फिर पब्लिक डोमेन में वो जा रहे हैं, फिर उनके ऊपर हमला हो रहा है। और इस बार तो सौरभ भारद्वाज ये कह रहे हैं कि उन्हें जान से मारने की कोशिश हो रही है और उन पर बाकायदा विजय जी वो कह रहे हैं कि स्पिरिट से हमला हुआ और हमला करने वाले के दूसरे हाथ में माचिस थी, वो उनको आग लगा देना चाह रहा है। दिल्ली पुलिस करे कि ऐसा नहीं है, ये गलत तथ्य है।
देखिए सौरभ जी कह रहे हैं वो बात, लेकिन चिंता की बात है कि किसी भी पॉलिटिकल लीडर और खासतौर से अरविंद केजरीवाल जी मुख्यमंत्री रहे हैं तो उनकी सुरक्षा की चिंता सब लोगों को करनी चाहिए, दिल्ली पुलिस को भी करनी चाहिए कि क्या हुआ है क्या नहीं हुआ।
जी।
सौरभ भारद्वाज जी ने कहा कि कोई स्प्रिट डाल रहा था, अब ये तो मुझे नहीं पता, वो तो जांच होगी या पुलिस देखेगी कि क्या हुआ, लेकिन उन्हें जनता की स्पिरिट को समझने का वक्त है।
हम्म।
स्पिरिट डाली नहीं डाली वो मुझे नहीं पता, क्योंकि वो तो जांच होगी तब पता पड़ेगा, लेकिन जनता की
कुछ लोग तो ये भी कह रहे हैं कि वही यमुना का गंदा पानी उस शीशी में भर के लेकर आए थे, वही डाला गया।
नहीं तो वो तो ज़्यादा
ये तो अलग अलग बातें चल रही है।
नहीं तो स्पिरिट जैसा ही हो गया।
नहीं, लेकिन वो तो ज़्यादा होगा, हाँ वो ज़्यादा खतरनाक होता है।
वो भी तो स्पिरिट ही है और वो जनता की स्पिरिट भी हो सकती है।
हाँ तो मैं कह रहा हूँ कि जनता की स्पिरिट को समझने का वक्त है और उस पर काम करना चाहिए। हर्ष जी जो कह रहे हैं वो बात ठीक है, मैं कह रहा हूँ कि कांग्रेस के साथ वो जाएंगे नहीं क्योंकि वो उसको हाथ पकड़ने नहीं देना चाहते, लेकिन उनको अपनी ताकत भी अंदर से पता पड़ रही है कि कमजोर कैसे हो रहा है। जैसे शरीर में होता ना, आप भले ही अच्छे से दिख रहे हो लेकिन अंदर यदि आपको कमजोरी महसूस हो रही है तो वो खुद महसूस कर सकते हो। वो केजरीवाल साहब को महसूस हो रही है कि आम आदमी पार्टी का जो अंदरूनी गिरावट, एक तो आपने मतलब भारतीय जनता पार्टी ने इतने समय उनको जेल में डाल दिया, फिर मनीष सिसोदिया जी को डाल रखा था, फिर सत्येंद्र जैन साहब को डाल रखा था, इसीलिए वो आए तभी दिल्ली की हालत भी खराब हुई।
क्या क्यों कमजोर हो रही है, क्या क्या परेशानी आ रही है पार्टी में?
खुद जैसे अभी हर्ष जी ने भी बताया कि खुद मुख्यमंत्री रहे, मतलब पूर्व मुख्यमंत्री केजरीवाल साहब जब बाहर निकले तब पता चला दिल्ली सरकार को कि सड़कें वहाँ की खराब है।
हम्म उससे पहले तक तो आपकी आंखें बंद थी।
भारतीय जनता पार्टी ने तो ये भी नहीं बताया। हाँ, तो वो वो सारी चीज़ें ऐसी हैं जिससे थोड़ा सा स्थिति हो रही है और वो किसी भी तरह का डायरेक्ट इनडायरेक्ट अलायंस या एक अंडरस्टैंडिंग मुझे लगता है आम आदमी पार्टी की कांग्रेस के साथ रहेगी। और वो एक मतलब कारण भी है कि एक कॉमन एनिमी उनके पास कौन है, भारतीय जनता पार्टी।
मैं जल्दी से इसी पर आपसे कहती, अगर वो अलायंस नहीं रहता है तो इसका फायदा तो बीजेपी को ही होगा, त्रिकोणीय मुकाबला हो जाए।
इसीलिए मैं कह रहा हूँ ना कि वो कॉमन एनिमी वहां पर भारतीय जनता पार्टी है, तो उसको कैसे रोका जाए, इस पर कैसे अंडरस्टैंडिंग बनती है वो देखनी पड़ेगी।
देखिए मीनाक्षी जी, जब अभी हरियाणा विधानसभा चुनाव थे तो गठबंधन के लिए जब राघव चड्ढा गए थे कांग्रेस से बात करने के लिए, तो राघव चड्ढे से पूछा था कि कांग्रेस से आपका गठबंधन होगा क्या हरियाणा विधानसभा चुनाव के अंदर, तो राघव चड्ढा ने कहा था कि आरजू भी है, हसरत भी है और उम्मीद भी है कि हमारा गठबंधन होगा, लेकिन वो गठबंधन हुआ नहीं। तो आज केजरीवाल ने ये बात की घोषणा कर दी कि हम दिल्ली का विधानसभा चुनाव अकेले लड़ेंगे, तो मुझे लग रहा है कि कांग्रेस से अगर पूछेंगे तो कांग्रेस सही कहेगी कि आरजू भी है, हसरत भी है और उम्मीद भी है कि आने वाले दिनों में हमारा गठबंधन होगा, कांग्रेस यही कहेगी।
लेकिन आप ये कह रहे हो उसका मतलब भी यही होगा कि नहीं होगा,
लेकिन मुझे लग रहा है कि
नहीं, लेकिन सर कांग्रेस के पास क्या ये सुनहरा मौका नहीं? अगर वाकई में आम आदमी पार्टी अंदर से कमजोर हो रही है, अगर ये जो विश्लेषण है वही ऐसा ही हो रहा है और वही अरविंद केजरीवाल भी समझे, तब तो फिर कांग्रेस पार्टी के लिए ये सबसे अच्छा अवसर है कि जिसने उन्हें दिल्ली से साफ कर दिया, इस बार वो उन्हें दिल्ली के किनारे लगा दे।
ऐसा लग रहा है तो वो खड़े वो खड़े तो हो जाए पहले। आप ऐसे कह, आपने कहा कि वो कमजोर है, उनके पास क्या है?
लेकिन संगठन तो आपके पास होना चाहिए। दो लोकसभा चुनाव, दो विधानसभा चुनाव में आप एक सीट नहीं जीत पा रहे हो, सत्तर में से आप एक सीट नहीं जीत पा रहे हो दो विधानसभा चुनाव में, और तीसरे विधानसभा चुनाव में भी उम्मीद नहीं है कि आप एक सीट जीत पाओ।
वो भी कमजोरी है।
आपके पास कोई नेता नहीं, जो नेता है सब चले गए, आपके कार्यकारी अध्यक्ष आम आदमी पार्टी बीजेपी में चले जाते हैं।
मैं थोड़ा तो दम भर रही थी, आपने एकदम गुब्बारे की में पंचर कर दिया।
नहीं तो स्थिति नहीं है ना भाई, जनता आपको वोट दे तो आपके पास कुछ दिखना चाहिए कि आपके पास है।
हम्म
लेकिन फिर भी चूंकि विधानसभा चुनाव दिल्ली का जो होता है, हार जीत का मार्जिन बहुत कम से होता है। कई कॉन्स्टिट्यूएंसी ऐसी है जहां आम आदमी पार्टी के तुलना में कांग्रेस का भी संगठन है, जो, जो मुस्लिम एरियाज जहां पर है, जहां उनका वोट बैंक
बिल्कुल ठीक बात है।
नहीं, कांग्रेस का वोटर है, संगठन नहीं है।
है, तो वोटर है, बिल्कुल वोटर है जो वोट करता है।
कांग्रेस का वोटर आज भी है दिल्ली में।
तो ये
संगठन पता नहीं चल रहा है,
हाँ,
बिल्कुल
नेता कौन है वो भी नहीं पता चल रहा है। रही बात ये दो तरफा अगर लड़ाई होती है तो अलग बात है, लेकिन अभी तो जो अरविंद केजरीवाल कह रहे हैं कि वो अलायंस नहीं करेंगे तो मामला अभी यहां से तो त्रिकोणीय दिखाई दे रहा है। अभी तो
मतलब उन्होंने कह दिया आप ज्यादा सीट मत मांगना, हमने पहले ही कह दिया, अगर आपको पहले ही बता दिया कि हम गठबंधन नहीं करेंगे, अगर प्रस्ताव लेकर आते हो तो दो एक दो तीन सीट लेकर आप आ जाना हमारे पास,
तो कम सीट मांगना।
अभी कुछ दिन पहले बड़ा अच्छा सा आपने क्या प्रोवर्ब बोला था, two minister in the cup before, है ना?
तो हम देख लेंगे।
<laughs> चलिए अभी हम चूंकि दिल्ली की बात कर रहे हैं और दिल्ली के उत्तर नगर से विधायक नरेश बालियान की गिरफ्तारी के एक दिन के बाद अरविंद केजरीवाल ने बीजेपी और केंद्र सरकार पर पलटवार किया है। उन्होंने कहा है कि दिल्ली के लोग दहशत के माहौल में जी रहे हैं, देश की राजधानी पर गैंगस्टर्स का कब्जा है। अरविंद केजरीवाल ने ऑडियो क्लिप का जिक्र किया। उन्होंने ये दावा किया कि गैंगस्टर कपिल सांगवान ने आम आदमी पार्टी विधायक नरेश बालियान को धमकी दी थी। इसी की शिकायत नरेश बालियान ने दिल्ली पुलिस से की और पुलिस ने आप विधायक नरेश बालियान की शिकायत पर कार्रवाई करने के बजाय उन्हें ही गिरफ्तार कर लिया।
नरेश बालियान कपिल सांगवान उर्फ नंदू का विक्टिम है। वहां से उनको इस तरह की कई धमकियां आई और उन्होंने ये, मैंने एक ही चिट्ठी पढ़ी है, उन्होंने कई चिट्ठियां दिल्ली पुलिस को लिखी कि इसके ऊपर कार्रवाई की जाए, मुझे लगातार धमकियां आ रही हैं। उस पर कार्रवाई करने की बजाय कल दिल्ली पुलिस ने नरेश बालियान को गिरफ्तार कर लिया।
जिसने शिकायत की उसे ही गिरफ्तार कर लिया गया। हर्षवर्धन जी, बड़ी नाइंसाफी है।
नहीं देखिए, उस मसले पर नरेश बालियान की गिरफ्तारी हुई है तो जाहिर है कि दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच के पास कुछ होगा। पहले जब इसी तरह का कोई ऑडियो था या यही ऑडियो था, उनकी तरफ से क्लेम किया जा रहा है कि ऑडियो क्लिप जो है वो एआई जनरेटेड। अच्छा, अब आजकल एआई जनरेटेड ऐसा है कि आप सचमुच पता नहीं लगा सकते हैं कि कौन सा क्या है, लेकिन अब न्यायालय में मामला जाएगा, अब तो दिल्ली पुलिस को उसको रखेगी ना, बताएगी ना कि ये मामला था, एक्सटॉर्शन का ये मामला था। और नरेश बालियान की जो छवि है वो भी थोड़ा सा उसको सपोर्ट करती है। कई बार आप कुछ जो कर रहे होते हैं तो उससे लोग जोड़ कर कहते हैं कि अच्छा ये एक चीज है।
जी।
जैसे पहले अरविंद केजरीवाल जी कुछ भी बोलते थे लोग उसको मान लेते थे, अब विजय जी कह रहे हैं कि वो वाला छोड़ के सब मान लीजिए। तो मतलब एक समय के साथ परिवर्तन होता है तो ये भी होता है, लेकिन कुछ लोगों की छवि बड़ी स्ट्रांग होती है।
हम्म।
तो नरेश बालियान के ऊपर आरोप लगा और दिल्ली पुलिस ने गिरफ्तारी की, तो कोई ये नहीं कह रहा है कि ऐसा नहीं, लोग कह रहे हैं कि वो वाली क्लिप सही है या नहीं। और नरेश बालियान के खाते से लोगों को धमकी दी जा रही कि जो जो उसको साझा करेगा उसको हम अदालत में खींचेंगे, सब कुछ करेंगे। तो उसको तो अमित मालवीय ने साझा किया है जो आईटी सेल के हेड हैं, और फिर बहुत से लोगों ने किया है। लेकिन मूल सवाल दूसरा है, क्या arvind kejriwal और उनकी पार्टी अब थोड़ा सा अपने एजेंडे से थोड़ा सा कुछ लहरा रही है क्या, कुछ गड़बड़ हो रही है क्या?
हम्म।
ये तरीका arvind kejriwal का नहीं था। और arvind kejriwal वही हैं जो अपने नेताओं पर आरोप लगता था तो उसको निकालते थे, वो खुद अलग हटकर खड़े हो जाते थे।
जी।
नरेश बालियान के साथ अगर केजरीवाल को खड़ा होना पड़ा है तो क्या वहां तक पार्टी पहुंच गई है?
जी।
और अगर वहां तक पहुंच गई है तो दिल्ली के चुनाव में लेवल प्लेइंग फील्ड होने वाली है, जो पिछले दो चुनाव में 15 और 20 में अरविंद जी एक नैतिकता, एक मोरलिटी, एक करप्शन फ्री, दुनिया भर की जो चीजें थी वो सब खत्म हो गया, तो उसका भी परिणाम दिखेगा।
जी जी जी। एक और बड़ी खबर, आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत ने घटती हुई आबादी को लेकर चिंता जाहिर की है। बड़ी खबर आपको दे दें, उन्होंने कहा कम से कम तीन बच्चे होने चाहिए। आरएसएस प्रमुख ने आधुनिक जनसंख्या विज्ञान का हवाला दिया। उन्होंने कहा कि जब किसी समाज की जनसंख्या यानी कि प्रजनन दर 2.1 से नीचे चली जाती है तो ऐसे में कोई परेशानी ना होने पर भी वो समाज धरती से लुप्त हो जाता है। इसलिए जनसंख्या 2.1 से नीचे नहीं जानी चाहिए। मोहन भागवत का पूरा स्टेटमेंट आप सुनिए, फिर उसका विश्लेषण यहां करते हैं।
संख्येचा उल्लेख झाला, जनसंख्या कमी होते, फार चिंता आहे, चिंतेचा विषय आहे. याचं कारण हे शास्त्र, लोकसंख्या शास्त्र जे आधुनिक ते असं सांगतं की दोन पॉईंट एकच्या खाली जायला लागलो तर तो समाजच नष्ट होतो, पृथ्वीच्या पाठीवर तो राहत नाही. कोणी त्याला मारेल असं नाही, तो काही नसलं संकट तरी तो समाज नष्ट होतो, पुढे चालत नाही. अनेक भाषा अशा नष्ट झाल्या, अनेक समाज असे नष्ट झाले. टू पॉईंट वनच्या खाली येता कामा नये. आपल्या देशाची जनसंख्या नीती एकोणीसशे अठ्ठ्याण्णव वगैरे मध्ये ठरली का दोन हजार दोन मध्ये ठरली, साल माहीत नाही मला, पण त्याच्यातही असं सांगतात की दोन पॉईंट एकच्या खाली नको. आता दोन पॉईंट एक म्हणजे पॉईंट एक तर माणूस जन्मत नाही ना कधी, जो दोनपेक्षा जास्ती पाहिजे म्हणजे तीन पाहिजे कमीत कमी, असं शास्त्र सांगतं. पण ही संख्या ही याकरता महत्वाची आहे की टिकलं पाहिजे की नाही, टिकलं पाहिजे असं आपल्याला सगळ्यांना वाटतं, कारण ते आपलं आहे. ते किती चांगलं आहे वाईट आहे हे मूल्यांकन नंतर असतं, ते आपलं आहे. आपण कुटुंबात हेच शिकतो ना, निरनिराळे प्रकार असतात व्यक्तींच्या कुटुंबात. चार भाऊ असले, तीन भाऊ असले, दोन भाऊ असले.
समीर जी, जहां पर चर्चा चल रही है जनसंख्या विस्फोट की, वहां पर जनसंख्या दर 2.1 से कम नहीं होनी चाहिए। क्या मतलब वो ये कह रहे हैं कि अभी और जनसंख्या ये तो बढ़ने जैसी बात सुनाई देती है एकदम से। अगर आप देखेंगे तो पहला रिएक्शन ही ये आएगा कि कहाँ हम पॉपुलेशन कंट्रोल पर बात कर रहे होते, करनी चाहिए थी, और हम ये कह रहे हैं कि 2 से 3 बच्चे तो होने ही चाहिए।
नहीं, लेकिन प्रश्न ये भी कि जनसंख्या अगर वृद्धि की इतनी चिंता जब हो रही है कि कहते हैं कि जनसंख्या बहुत बढ़ रही है, तो क्या हिंदू समाज की जनसंख्या बढ़ रही है? अगर आप देखेंगे तो हिंदू जन, समाज की जनसंख्या तो नहीं बढ़ रही है, देश की जनसंख्या जरूर बढ़ रही है, लेकिन उसमें हिंदू समाज की कितनी सहभागिता है? क्या हिंदू समाज उसके लिए जिम्मेदार है देश की जनसंख्या बढ़ने के लिए? तो ऐसा तो नहीं है। तो मोहन भागवत जी जो कह रहे थे, उनका ये कहने का तात्पर्य था कि भाई आधुनिक जनसंख्या विज्ञान जो कहता है कि 2.1 प्रजनन दर से अगर जनसंख्या कम होती है तो समाज कितना भी सभ्य हो, आने वाले समय में वो लुप्त होने की कगार पर चला जाता है। तो उस संदर्भ में वो बोल रहे थे कि हमारा समाज अगर लुप्त होने की कगार पर नहीं जाना है, जिस हिसाब से हमारी जनसंख्या का का रेशो है, तो मुझे लग रहा है कि उनका कहना था कि आने वाले समय में एक मुश्किल हिंदू समाज के लिए खड़ी हो सकती है। तो हिंदू समाज को ये देखते हुए दो या तीन बच्चे होना चाहिए घर के अंदर। और इसके अलावा एक जिस बात का वो जिक्र कर रहे थे, वो एक जॉइंट फैमिली का भी जिक्र कर रहे थे कि जिस तरीके से आज न्यूक्लियर फैमिली हो गया है कि घर के अंदर एक ही बच्चा रहता है, तो बच्चा आइसोलेशन में जीवन जीता है, कोई भाई बहन नहीं रहता है, अकेला उसका बचपन रहता है। तो एक जो पारिवारिक जो माहौल होता है भाई बहनों का बचपन से जो देखते हैं, आपस में लड़ाई झगड़ा होता है, प्यार होता है एक दूसरे को, तो बहुत हाँ, तो उस
सर, उसमें तो इमोशनल एंड कल्चरल क्वेश्चन आ जाता है, लेकिन ये ये इससे आप क्या समझ पाए विजय जी?
देखिए, मोहन भागवत जी जो बात कर रहे हैं, सरसंघ चालक हैं, वो लगातार सामाजिक सद्भाव की बात तो करते रहते हैं, लेकिन जो ये बात हो रही है इसको थोड़ा सा फर्टिलिटी रेट पर देखें। भारत में लगातार फर्टिलिटी रेट गिरी है, कम हुई है सभी की, सारे रिलीजन्स की, सारे पॉपुलेशन ओवरऑल हमारे यहाँ। लेकिन अभी यदि 2024 का भारत सरकार का ही यदि हम वो देखें शेयर, PMEAC की रिपोर्ट है, उसमें फर्टिलिटी रेट जो है हिंदुओं की 1.9 है, सिख की 1.5 है, क्रिश्चियंस की 1.45 है, जैन्स की 1.4 है, मुस्लिम्स की 2.4 है।
वो मोहन भागवत जी की बात पहले से ही मानने लग गए। वो अभी तो 2.1 की बात करें, उनका तो 2.4 आप बता ही रहे।
तो नहीं, 2.4 है, हाँ, तो वो उनकी सबसे ज़्यादा कम हुई है वैसे, लेकिन अभी उनकी सबसे ज़्यादा है।
हाँ, कंसर्न, ठीक ठीक सर।
तो वो उस रेफरेंस में वो कह रहे हैं। और ये बात पूरी दुनिया में हो रही है। चाइना में आपने देखा होगा कि उन्होंने जो वन चाइल्ड पॉलिसी थी उसको बदल दिया कि पॉपुलेशन को, क्योंकि पॉपुलेशन का फर्टिलिटी रेट का मतलब क्या है कि यदि बच्चे कम होंगे तो आपका देश जो है वो जल्दी बूढ़ा होगा।
अब देखिए उनकी ये चेतावनी जो है या ये जो वो समझाना चाह रहे हैं, कितना जनता समझ पाती है।
जवान।
आजकल तो लोग शादी पर ही विश्वास नहीं कर रहे हैं, अब वहाँ दो और तीन बच्चों की बात हो रही है।